जय माता दी। आप सभी को चैत नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी आप सभी को खुशियाँ दे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नवरात्रि के दूसरे दिन देवी ब्रह्मचारिणी की पूजा विधि, रंग, मंत्र और व्रत कथा, और साथ ही जानेंगे दही से किए जाने वाले महा उपाय के बारे में। तो दोस्तों, इसलिए आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि के दूसरे दिन माँ दुर्गा के दूसरे स्वरूप देवी ब्रह्मचारिणी रूप की पूजा की जाती है। नौ शक्तियों में से ये माँ दुर्गा की दूसरी शक्ति है। दोस्तों, ब्रह्म का अर्थ होता है तपस्या और चारणी का अर्थ होता है आचरण करने वाली। इसी तरह ब्रह्मचारिणी का अर्थ है तप का आचरण करने वाली देवी। इन्हें जगत के समस्त चार एवं आचार विद्याओं की ज्ञाता माना जाता है। नवरात्रि के दूसरे दिन विधिवत देवी ब्रह्मचारिणी की पूजा से कार्य में विजय प्राप्त होती है। देवी के इस स्वरूप ने शिव जी को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए हजारों साल तक निर्जला और निराहार रहकर तपस्या की। दोस्तों, अब जान लेते हैं कि नवरात्रि के दूसरे दिन का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। दोस्तों, चैत नवरात्रि के दूसरा नवरात्रि व्रत 10 अप्रैल दिन बुधवार को रखा जाएगा। इस दिन नवरात्रि की द्वितीय तिथि रहेगी और देवी माँ के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा की जाएगी। तो द्वितीय तिथि प्रारंभ होगा 9 अप्रैल रात आठ बज के इकतीस मिनट से और द्वितीय तिथि समाप्त होगा 10 अप्रैल शाम पाँच बज के बत्तीस मिनट पर। अब जान लेते हैं कि पूजा का शुभ मुहूर्त कब रहेगा। दोस्तों, पूजा का ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बज के सैंतीस मिनट से सुबह पाँच बज के पच्चीस मिनट तक रहेगा और पूजा का अमृत काल रहेगा रात दस बज के इकतालीस मिनट से सुबह बारह बज के नौ मिनट तक। अब जान लेते हैं कि पूजा का अशुभ मुहूर्त क्या रहेगा। राहु काल का समय होगा दोपहर बारह बज के अट्ठाईस मिनट से दोपहर दो बज के एक मिनट तक। कुलिक काल रहेगा सुबह दस बज के चौवन मिनट से दोपहर बारह बज के अट्ठाईस मिनट तक और यमगंड काल रहेगा सुबह सात बज के सैंतालीस मिनट से सुबह नौ बज के इक्कीस मिनट। दोस्तों, इस कालों में पूजा पाठ का कार्य वर्जित माना जाता है। अब जान लेते हैं देवी ब्रह्मचारिणी की पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, देवी ब्रह्मचारिणी के दाहिने हाथ में जाप की माला और बाएं हाथ में कमंडल है। ये साक्षात ब्रह्मा का स्वरूप है। दूसरे दिन देवी की पूजा करने के लिए प्रातः स्नान करें और सबसे पहले हाथों में फूल लेकर उनका ध्यान करके व्रत का संकल्प करें। उसके बाद देवी माँ को स्नान करा के सफेद फूल, अक्षत, कुमकुम, सिंदूर एवं अन्य पूजा सामग्री अर्पण करें। उस इसके बाद ओम देवी ब्रह्मचारिणी नमः मंत्र का जाप करें। देवी माँ को शक्कर का भोग चढ़ाएं। दोस्तों, भोग के बाद पान और सुपारी माँ को अर्पित करें। इसके बाद प्रदक्षिणा करें, यानी कि तीन बार अपनी ही जगह खड़े होकर परिक्रमा करें।
इसके बाद घी कपूर मिलाकर देवी माँ की आरती कर ले। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं कि इस दिन किए जाने वाला खास उपाय क्या है। दोस्तों, ब्रह्मचारिणी ज्ञान एवं तपस्या की देवी हैं। नवरात्रि के दूसरे दिन माँ की विधिवत पूजा करें और पूजा में माँ को दही मिलाकर पंचामृत तैयार करके अर्पित करें और ओम देवी ब्रह्मचारिणी नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। इस उपाय से आपकी कैसी भी समस्या है माँ उसे अवश्य दूर करेंगी और कार्य में सफलता का मजबूती योग बनाएंगी। अब जान लेते हैं कि माँ ब्रह्मचारिणी के कल्याणकारी कथा के बारे में। तो दोस्तों, पौराणिक कथा के अनुसार माँ ब्रह्मचारिणी ने राजा हिमालय के घर में जन्म लिया था। नारद जी के कहे अनुसार कठोर तप किया ताकि वो भगवान शिव को पति के रूप में प्राप्त कर सके। कठोर तप के कारण ही उनका नाम ब्रह्मचारिणी पड़ा। भगवान शिव की आराधना के दौरान 1000 वर्ष तक केवल फल फूल खाकर ही जीवित रही। कठोर तप से उनका शरीर भी क्षीण हो गया। उनका तप देखकर सभी देवी देवताओं ऋषि मुनि प्रभावित हुए और सभी ने उन्हें ये आशीर्वाद दिया कि भगवान शिव उन्हें उनके कठोर तप के कारण पति स्वरूप में अवश्य प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, इस तरह उन्होंने अपने कठोर तप से उन्होंने भगवान शिव को प्राप्त किया। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय माता दी।